हालग दोस्तों, तो Infinix नास लॉंच कर दिया है अपना इस साल का सबसे सस्ता स्मार्टफोन Infinix Smart HD 2021 इसके नाम में 2021 दिसले लगाय गया है क्योंकि Smart HD नाम का एक और फोन Infinix बाकी मार्केट्स में लॉंच कर चुका है यह फोन में पास आगिया है, आज पूरी टेस्टिंग की करेंगे, कैमरा कैसा है, परफॉर्मेंस कैसी है, सारी फीचर्स आपको बता दूँगा, फटावट पहले अन्बोक्सिंग देख लो पर अभी मैं ये केस उतार रहा था, और एक चीज़ मैंने देखी, यहाँ पर थोड़ा सा ये फोन ऐसा खुल गया है, अभी मुझे पता नहीं है, इसका रिमूवेबल बैक पैनल है, या फिर ये कुछ डिफेक्ट है तो ये मतलब ऐसे खुल गया है, और मैं थोड़ा सा डर ही आथा एकदम की फोन टूटने लगा है, बट अक्चुली ये रिमूवेबल है, ये अब देखो कि जो आपकी SIM कार्ट डालने की जगे है, जो MicroSD कार्ट डालने की जगे है, सारी यहाँ पे हैं, काफी अच्छा लग ये अच्छा लगा है, ये अच्छा लगा है, ये हैं इन्फिनिक स्मार्ट एजडी ट्वेंटी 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 वन और बिल्कुल सच आपको बताता हूं, जब मैंने सुना था कि एक छेजार का फोन है, जो मेरी एक्स्पेक्टेशन ती से कि कैसा इसका डिजाइन होगा, कैसी इसकी बेल्ड कॉलिटी होगी, उससे काफी जादा बेटर लग रहा है मुझे ये फॉर्स्ट इंप्रेशन में, पीछे हमें प्लास्टिक बैक मिल जाती है, उपर से मिल जाता है, इन्फिनिक्स का ये ग्रेडियन डिजाइन हमने होट 9 सीरीज और एक दो और इ एक ही कैमरा, पर वो उसको थोड़ा भरा भरा दिखाने के लिए स्क्वेर बना दिया है, I think 9 mm के अराउंड की थिकने सोगी, वेट पी एक बन आप लेते हैं, 193 ग्राम का वेट यहां पर आ रहा है, मतलब ऐसा कुछ बहुत हलका नहीं है, बट फिर भी, जो ओवराल इसका स अच्छानी से मैं रीच कर पा रहा हूं, ऊपर की साइड आ जाता है हमारा हेटफोन जाक, लेट साइड एगनब बंजर है, नीचे की साइड है, एक माइक्रोफोन और एक माइक्रो यूस्बी पोर्ट, अब जो स्पीकर है यहां पर नीचे की साइड नहीं दिया गया है, स् इस चीज़ कोई सिम ट्रे आपको नहीं दिख रही है, जैसे अब बताया था, सिम ट्रे भाई अंदर की साइड है यहां पर बैक कबर खोल के सिम स्लोट मिल जाते हैं इस तरीके साइड यहां पर अपने नैनो सिम यूस कर सकते हो, उसके अलावा एक माइक्रो एस्डी काड अब आगे की साइड आते हैं, एक चीज़ आपको यहां पर दिख रही होगी कि बहुत सारे मेरे फिंगर प्रेंट के निशान आपको दिख रहे होंगे, तो यह मतलब ओलियोफोबिक कोटिंग जो होती है, फोन की स्क्रीन पर यहां पर नहीं यूस करी गई है या फिर आपको यहां पर नहीं मिलता है, पर उसके लावे जो स्क्रीन कॉलिटी है, काफी डिसेंड लगी मुझे, व्यूइंग अंगल भी आपको अच्छे का से मिल जा रहे हैं, जो कलर वगरा है वो भी अच्छे लग रहे हैं, बैटनेस लेवल भी यहां पर अच्छे का से दिये आप भाई, कॉस्ट कम रखने के लिए कुछ तो करना ही पड़ता, और कम से कम इन्फिनिक्स ने जो एक्छल स्क्रीन है, वो यहां पर अच्छी डाल दी है, दूसी चीज़ जो मैं नोटिस करी वो यार यह जो फिंगर्प्रिंट के निशान वगरा है, काफी असानी से अब जो स्पीकर आपे मिल रहा है पीछे के साइड, उसका भी टेस्ट एक बार करके देख लेते हैं, तो स्पीकर परफॉर्मेंस मतलब ओके-ओके है, ओविसली थोड़ा सा नुकसान हो जाता है क्योंकि स्पीकर पीछे की तरफ है, तो अगर आप फ्लाट टोगे तो थोड तो अगर आप इसको यूज करोगे स्पीकर को थोड़ा इस तरीके से हाथ रख के करना जिससे आपकी तरफ आवाज आ जाए, पर बेटर ही है, अगर आप कोई वीडियो देख रहे हो, या ओनलाइन क्लास वगेरा ले रहे हो, एरफोन यूज कर लेना, तो इस फोर्म में मि अगरी रहती है, तो आप मान सकते हो, एक जीबी, 1200 MB तक की राम आपको मिलेगी, तो प्रोसेसर में यहां पर मिल रहा है, मीडिया टेक का हीलियो A20, बेसिकली, Quad-Core प्रोसेसर है यह, इसको मिलब सिंपल शब्दों में समझाओं, तो जो हीलियो P22 हमें मिलता है, वो अक्ता-Core होता है, उसका समझ लो आपकी, दो हिस्सों में बाट के एक इस्सा यहां पर लगा दिया गया है, जो कोड़ यहां पर यूज करे गए है, जो जीप यहां पर है, सब चीज एक दम सेम है, पर इसली एक एक दम एंटी लवल प्रोसेसर है, उसी टाइप की परफॉ एक लिएख में जो परफॉम्स आपको मिलेगी इसी लेवल की आपको मिलेगी तो गभी गेंज है, वह तो आप यहां पर नहीं चला हो तो बेटर है, लेकिन जो यह नॉमल अपने गेम्स होते हैं सब वे सर फिर्स टेम्पल रन जैसे वह आप फिर भी यहां पर घेल सकते हो अलागि Temple Land 2 के भी मैंने 2-3 राउंड यहाँ पे खेल के देखे और मतलब कहीं कबार थोड़े बहुत मुझे यहाँ पे स्टटर बगरा दिख जा रहे थे अब नेक्स चीज़ आते हैं सॉफ़वेर पे तो यहाँ पे मिल रहा है Android 10 लेकिन यह Android Go है बेसिकली जो थोड़ा सा Tone Down version होता है Android का budget phones के लिए खर उपर ते में मिल जाती है Infinix की अपनी XOS 6 वाली skin और यहाँ पे भी मतलब यह थोड़ी सी Tone Down आप मान सकते हो Infinix के बाकी phones से जैसे एक ग्जामपल आपको देता हूँ जो आपका settings पेज है यह आपको normal Infinix वाला मिल रहा है बट जब आपको इसी settings में जाओगे जैसे मैं display settings में आया हूँ तो यहाँ पे एकदम stock Android वाला इंटरफेस है सेम चीज़ आप देख सकते हो जादा सर्फ चीज़ों में जैसे बैटरी भी यहाँ पे एकदम stock Android वाला इंटरफेस आगया है security वागरे में आप देखोगे सेम चीज़ है अनलोग भी मिल जाता है जो बहुत instantaneous तो नहीं है बट फिर भी एक second के around unlock कर देता है अब sensors की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें light sensor मिल रहा है proximity sensor मिल रहा है और accelerometer मिल जाता है लेकिन जो orientation sensor होता है जो magnetometer होता है जिससे पता चलता है अपके phone को कि आपके site देख रहे हो वो चीज यहाँ से missing है उसका लवा एक बहुत अची चीज मुझे लगी ही कि यहाँ पर हमें dual band wifi का support मिल रहा है तो मतलब wifi performance आप यहाँ पर काफी एच्छी expect कर सकते हो इसका लवा दो forges से हम आप यहाँ पर use कर सकते हो V.O.L.T. यहाँ पर है V.O.Wi-Fi भी यहाँ पर दिया गया है calling वगेरा में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए finally यहाँ पर आपको FM radio का support भी मिलता है तो earphones लगा के आप FM radio सुन सकते हो phone से direct next पर आजाते हैं जो है battery life तो phone में हमें 5000 mAh की battery मिल रही है और मेरे साब से अराम से यह phone आपका डेड़ से दो दिन चलना चाहिए अब जो charger हमें box में मिल रहा है वो है सिर्फ 6 Watt का तो charging में definitely थोड़ा सा time लगेगा इस phone को आप मान सकते हो 3 गंटे से लेके 4 गंटे तक इसको लग सकता है full होने में आप जाते है फाइनल चीप पे जो है फोन के कामरा पीछे के साइड़ा है आट में पिक्सल का कामरा साती साथ एक फ्लैशलाइट आपको मिल जाएगी आगे की साइड आपको मिलता है पाँच में पिक्सल सेलफी और इंफिनिक्स शाइद अकेली कमपनी है इस टाइम जो एक डेडिकेटिड सेलफी फ्लैश भी आपको देती है अब कामरा आप जो आपको यहाँ पे मिल रही है वो नॉर्मल इंफिनिक्स वाली है तो मोड आपको यहाँ पे क्या के मिलते हैं AI मोड है, ब्यूटी मोड है, पोर्ट्रेट मोड है और पैनोरामा है, नाइट मोड वगएर आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा आगे की साइड भी आपको यही वाले सेम मोड मिल जाते हैं अब विडियो रिकॉर्डिंग आप कर सकते हो आगे पीछे दोनों कैमरा से 1080p 30fps तक की पूरा डिटेल में इसकी कैमरा परफॉर्मेंस में टेस्ट करूंगा बट अभी के लिए आप कुछ सैंपल्स देख सकते हो और मतलब ठीक थाग मान लो आप कैमरा परफॉर्मेंस इसकी इस प्राइस रेंज में बहुत कुछ जबरदस आपको नहीं मिलेगा थोड़ी बहुत फोटो आप से ज़रूर की चकते हो नोट्स वगरा की फोटो जैसा आपको लेनी हो वो सब चीज ये कर देगा human subject की फोटो मुझे उतनी आदा अची नहीं लगी skin tone थोड़ी ज़ादा ही lifeless सी ये कर देता है और जो dynamic range performance है HDR performance है वो भी थोड़ी सी weak है वीडियो रिकॉर्डिंग में आपको ठीक टाक मिल जाती है dynamic range जगे हैं थोड़ी सी weak है details भी थोड़े से soft हैं और ऐसी कुछ stabilization आपको नहीं मिलती है फिर भी अची lighting condition में आप काम चला सकते हो तो ये थे Infinix Smart HD 2021 के बारे में मेरे first impressions और यार देखो इस phone का सबसे important feature जो है वो है इस phone का price 6000 रुपे से ये phone start हो जाता है proper entry level phone है ये और इस time ऐसे कुछ बहुत जादा options नहीं है मेरे पास आपको compare करके बताने के लिए 6000 रुपे में और अगर आप बिल्कुल tight budget पे हो 6-6,500 तक अगर आपको phone लेना है तो actually ये बुरा option नहीं है ये जो इसका look है जो इसकी build quality है काफी दमदार लग रही है मुझे price के साब से उसके लिए स्क्रीन आपको decent quality की मिल रही है और जो wifi और mobile network performance है वो यहाँ पे आपको अच्छी का सी मिल जाने चाहिए battery life यहाँ पे जबरदस्त आपको मिल रही है camera से भी आप काम चला सकते हो negatives अभी यहाँ पे कुछ बताने को नहीं है क्योंकि वो ही बात है कि ऐसा कुछ इसका direct competition नहीं है या कुछ ऐसा phone नहीं है जो इससे better चीज़े दे रहा हो आपको इस price में हाँ बस वही बात है कि जो processor है यहाँ पे यह इतना strong नहीं है वगर आपको थोड़ी सी भी gaming करनी है या थोड़े से अगर आप heavy user हो आपको चाहिए कि थोड़ा जल्दी खुल जाए app सो आपको Helio G35, Helio G70 वालों को इस phone consider करना चाहिए जैसे इस से 1000 रुपे extra में आपको Micromax In-1B मिल जाएगा जिसमें थोड़ी सी बेटर आपको performance मिल जाएगी और obviously cameras वगरा भी शायद थोड़ी से बेटर महाँ पे हो Micromax In-1B का full review comparison अगर आपको देखना है लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा पर अभी इस वीडियो के लिए तना ही आप बताओ आपके यह ख्याल है इस phone के बारे में और कुछ सवाल आपके मन में रह गए है इसके बारे में तो भाई नीचे comment कर दो या फिर मेरे Twitter पर आके मुझसे आप direct बात करो मैं मिलता आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई